नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में जल्द होगी बड़े पैमाने पर नियुक्ति, सीएम Hemant. jharkhand vidhansabha का मानसून सत्र अनिश्चित काल के लिए स्थगित हो गया है। बता दें, इससे पूर्व गुरुवार को मानसून सत्र के अंतिम दिन सीएम हेमंत सोरेन ने विपक्ष पर जमकर निशाना साधा। वहीं अगले महीने बड़े पैमाने पर नियुक्ति होने की बात कही। साथ ही कहा कि राज्य में पहली बार नियुक्ति नियमावली बनाई गई है, इससे भविष्य में भी राज्यवासियों को काफ़ी लाभ मिलेगा। बता दें, सीएम श्री सोरेन ने आश्वस्त कराया कि राज्य सरकार नियुक्ति को लेकर काफ़ी गंभीर है। उन्होंने कहा कि अगले महीने राज्य में बड़े पैमाने पर नियुक्ति होने वाली है, इसके लिए नियुक्ति नियमावली बनाई गई है। नियुक्तियों को लेकर लगातार कार्य हो रहे हैं, जल्द ही इसकी घोषणा भी की जाएगी। कोरोना काल में सादगी से मनेगा गणपति महोत्सव। गणपति बापा का आगमन शुक्रवार को होगा। बता दें, भगवान गणेश जी शुक्रवार को घर घर विराजेंगे। वहीं कोरोना संकट के कारण इस वर्ष भी सादगी से भगवान गणेश का प्रकाश दिवस मनाया जाएगा। मान्यता है कि विधिपूर्वक पूजा करने से लंबोदर शीघ्र प्रसन्न होते हैं। वहीं भक्तों के जीवन में आने वाले विघ्न बाधाओं को दूर करते हैं। बता दें, झारखंड में गणेश चतुर्थी की तैयारी जोर शोर से चल रही है। श्रद्धालु भगवान गणेश की मूर्ति खरीदकर घर ले जा रहे हैं। टाटा स्टील 10 सितंबर को होगी ऑनलाइन परीक्षा। टाटा स्टील ट्रेड अप्रेंटिस की लिखित ऑनलाइन परीक्षा 10 सितंबर को होगी। बता दें, प्रॉक्टर सॉफ्टवेयर के माध्यम से परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा के दौरान परीक्षार्थी की एक्टिविटी भी रिकॉर्ड की जाएगी। ट्रेड अप्रेंटिस की लिखित परीक्षा के लिए सभी उम्मीदवारों को लिंक भेज दी गई है। बता दें, टाटा स्टील ट्रेड अप्रेंटिस की 10 सितंबर को होने वाली परीक्षा की सभी तैयारी पूरी कर ली गई है। लिखित ऑनलाइन परीक्षा की जिम्मेवारी एजेंसी प्रॉक्टर सॉफ्टवेयर को दी गई है। इस परीक्षा को लेकर एजेंसी तैयारी पूरी कर ली है। इसके लिए उम्मीदवारों को लिंक भी भेज दिया गया है। इनकाउंटर से नहीं रोका जा सकता नक्सलवाद, हाईकोर्ट। झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य में बढ़ रहे नक्सलवाद पर चिंता जताई। अदालत ने कहा कि इसको रोकने के लिए सरकार की नीति पुरानी है। इनकाउंटर से ही उन्हें नहीं रोका जा सकता। वहां विकास भी पहुंचाना होगा ताकि उनके बदलाव हो और वे भी मुख्य धारा में आ सके। इस मामले में डीजीपी की ओर से नक्सल और अपराध की घटनाओं का रिकॉर्ड सौंपा गया था। इस पर कोर्ट ने उक्त टिप्पणी की। एसटी एससी छात्रों को फ्री में सिविल सर्विस की तैयारी कराएगा टाटा। टाटा स्टील फाउंडेशन और ट्राइबल कल्चर सोसाइटी ने जमशेदपुर व आसपास के स्नातक उत्तीर्ण एसटी एससी छात्रों को निःशुल्क कोचिंग देने का अवसर उपलब्ध कराया है। इसमें छात्रों को प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी कराई जाएगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आदिवासी छात्र सिविल सर्विस में जा सके। यह कोचिंग पूरी तरह से निःशुल्क होगी। इसके लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। बता दें, शहर के छात्र कोचिंग में शामिल होने के लिए ऑनलाइन या ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं।
रांची की सीमा कुमारी को मिलेगा $1 लाख का ग्लोबल स्टूडेंट अवार्ड। शिक्षा के अधिकार और बाल विवाह के खिलाफ जंग छेड़ने वाली रांची जिले की ओरमांझी की बिटिया सीमा कुमारी का चयन ग्लोबल स्टूडेंट अवार्ड के लिए हुआ है। बता दें, ग्लोबल स्टूडेंट अवार्ड में शीर्ष 50 छात्रों की सूची में सीमा सहित 4 भारतीय स्टूडेंट शामिल हैं। इन सभी को $1 लाख यानी 70 लाख रुपए से भी अधिक की पुरस्कार राशि दी जाएगी। बता दें, कोरोना काल के दौरान विपरीत परिस्थिति में पढ़ाई जारी रखने और भविष्य बेहतर बनाने के लिए प्रयत्नशील रहने वाली रांची की बिटिया सीमा कुमारी का चयन हुआ है। इससे पहले हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए सीमा को फुल स्कॉलरशिप भी मिली है। गैर भाजपा शासित प्रदेशों में सरकार को परेशान कर रहा केंद्र, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने niyojan niti पर उठे विवाद पर कहा कि स्थानीय भाषाओं को संरक्षित रखने की कोशिश कहीं से गलत नहीं है। niyojan niti में भाषा को समाहित करना कहीं से गैरकानूनी नहीं है। झारखंड से आदिवासी विलुप्त हो रहे हैं और ऐसे में उनकी भाषा का संरक्षण करना हम सभी का कर्तव्य है। उन्होंने इस दौरान भाजपा द्वारा काला दिवस मनाए जाने पर टिप्पणी करते हुए कहा कि पिछले 5 वर्ष में हर दिन हमारे लिए काला दिवस रहा है। एक बार फिर उन्होंने केंद्र सरकार पर आरोप लगाया कि गैर भाजपा शासित राज्यों को परेशान किया जा रहा है, खासकर बंगाल के चुनाव के बाद। कर्मचारी महासंघ ने महंगाई के खिलाफ डीसी को ज्ञापन सौंपा। राष्ट्रीय राज्य कर्मचारी महासंघ ने बढ़ती महंगाई के खिलाफ प्रदर्शन करने के बाद गुरुवार को रांची उपायुक्त को ज्ञापन सौंपा। संघ के राष्ट्रीय मंत्री धर्म प्रकाश सिंह ने बताया कि भारतीय मजदूर संघ के आह्वान पर मध्य प्रदेश में 2 दिवसीय राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक में महंगाई पर चर्चा की गई। निर्णय लिया गया कि महंगाई के विरोध में प्रधानमंत्री, राज्य के मुख्यमंत्रियों और उपायुक्त को ज्ञापन सौंपा जाएगा। उन्होंने कहा कि इसी कार्यक्रम के तहत भारतीय मजदूर संघ के जिला मंत्री अरविंद कुमार सिंह, राष्ट्रीय राज्य कर्मचारी महासंघ सहित अन्य पदाधिकारियों के नेतृत्व में उपायुक्त को ज्ञापन सौंपा गया। 35,000 से अधिक विधवा व निःशक्तों को नहीं मिल रही पेंशन। झारखंड में 20,000 से अधिक विधवा और 15,000 से ज़्यादा निःशक्तों को सामाजिक सुरक्षा योजना के तहत पेंशन नहीं मिल पा रही है। बता दें, आजसू पार्टी के विधायक डॉक्टर लंबोदर महतो के एक कल्पसूचित प्रश्नों के उत्तर में महिला एवं बाल विकास मंत्री जोभा मांझी ने गुरुवार को यह जानकारी दी। मंत्री ने कहा कि राज्य में 18 से 60 आयु वर्ग की 20,000 से ज़्यादा विधवाएं ऐसी हैं जिन्हें केंद्र या राज्य सरकार से सामाजिक सुरक्षा योजना के तहत पेंशन नहीं मिल पा रही। वहीं 6 से 60 आयु वर्ग के 15,000 से ज़्यादा दिव्यांगजन भी पेंशन से वंचित हैं। झारखंड में 27 नए केस मिले हैं, जो रांची से 18, पूर्वी सिंहभूम से 2, धनबाद से 4, देवघर से 3 मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 154 है। भारत में 24,148 नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या 3,86,803 है।
झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची 94, पूर्वी सिंहभूम 10, हजारीबाग 1, बोकारो 2, धनबाद 8, रामगढ़ 0, पश्चिमी सिंहभूम 6, कोडरमा 0, Palamu 0, Deoghar 4, गुमला 0, गिरिडीह 0, लातेहार 1, खूंटी 1, सरायकेला खरसावां 3, सिमडेगा 0, गढ़वा 2, लोहरदगा 2, चतरा 5, गोड्डा 0, जामताड़ा 10, साहिबगंज 5, दुमका 0, पाकुड़ में 0 मरीज एक्टिव हैं। सरना कोड की मांग को लेकर दिल्ली में 14-15 नवंबर को सभा और सत्याग्रह। सरना धर्म कोड की मांग को लेकर गुरुवार को रांची प्रेस क्लब में विभिन्न आदिवासी सामाजिक धार्मिक संगठन की बैठक हुई। इस दौरान धर्म कोड के आंदोलन को लेकर रणनीति तय की गई। आयोजन राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान ने किया। इस दौरान 7 सूत्री निर्णय लिए गए। इसमें सरना धर्म कोड की मांग को तेज करने के लिए दिल्ली में 14 नवंबर को अंतर्राज्यीय प्रतिनिधि सभा और 15 तारीख को जंतर मंतर में सत्याग्रह सह धरना कार्यक्रम होगा। कार्यक्रम में सभी आदिवासी बहुल राज्य के प्रतिनिधि शामिल होंगे। Rupa Turkey मौत मामला। बहुचर्चित महिला थाना प्रभारी Rupa Turkey की मौत मामले की जांच के लिए पटना सीबीआई की टीम एक्टिव हो गई है। बता दें, गुरुवार की सुबह ही डीएसपी विशंभर दीक्षित व पी गौरोला के नेतृत्व में सीबीआई की 4 सदस्यीय पटना से साहिबगंज पहुंची। टीम सुबह 11 बजे सबसे पहले एसपी ऑफिस पहुंची व अपराध शाखा से अहम जानकारी ली। इसके बाद एसपी आवास पहुंचकर उनसे अहम जानकारी प्राप्त की। मिली जानकारी के मुताबिक सीबीआई की टीम जल्द ही जेल में बंद Rupa Turkey के बैचमेट दरोगा शिव कुमार कनौजिया सहित दर्ज प्राथमिकी के अन्य आरोपियों से भी पूछताछ कर सकती है। बोकारो का लुगू पहाड़ होगा जैव विविधता क्षेत्र घोषित। झारखंड के बोकारो जिले के बेरमो अनुमंडल के गोमिया प्रखंड के लुगू पहाड़ के चिन्हित 8577.82 एकड़ भूभाग को जैव विविधता क्षेत्र घोषित करने की पहल शुरू हो गई है। झारखंड जैव विविधता परिषद के सदस्य सचिव ने इस संबंध में बोकारो के वन प्रमंडल पदाधिकारी को पत्र लिखा है। वहीं लालपनिया के निवर्तमान मुखिया को पत्र प्रेषित कर ग्राम सभा में सहमति प्रस्ताव पारित कर विभाग को सूचना देने को कहा है। विधानसभा परिसर में नमाज के लिए अलग से कमरा आवंटित होगा या नहीं, कमेटी करेगी फैसला। jharkhand vidhansabha में नमाज के लिए कमरा आवंटित करने के मामले में गरमाई राजनीतिक में अब फिलहाल विराम लग सकता है। बता दें, स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने 7 सदस्यीय कमेटी गठित करने पर अपनी सहमति दे दी है। कमेटी की रिपोर्ट के बाद ही निर्णय लिया जाएगा कि विधानसभा परिसर में नमाज के लिए अलग से कमरा आवंटित होगा या नहीं।
विधानसभा में बीजेपी विधायकों का हंगामा। भाजपा विधायकों का हंगामा जारी है। बता दें, मानसून सत्र की शुरुआत से ही विपक्षी दल भाजपा सत्ता पक्ष पर हमलावर है और सदन के बाहर से लेकर सदन में भी हंगामा कर रही है। भाजपाइयों पर लाठीचार्ज के विरोध में भाजपा विधायकों ने हंगामा किया। इस कारण सदन की कार्रवाई कुछ देर के लिए स्थगित करनी पड़ी। बता दें, झारखंड की राजधानी रांची में विरोध प्रदर्शन के दौरान भाजपाइयों पर कल लाठीचार्ज भी किया गया था। इसमें भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष समेत कई चोटिल हुए। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ऑटो चलाकर पहुंचे विधानसभा। jharkhand vidhansabha के मानसून सत्र के दौरान मंगलवार को भाजपा विधायक सीपी सिंह द्वारा स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता को ऑटो एजेंट कहे जाने के विरोध में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ऑटो चलाकर विधानसभा पहुंचे। इस दौरान उन्होंने भाजपा पर निशाना साधा और कहा कि कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता। उधर लाठीचार्ज के विरोध में भाजपा विधायकों ने हंगामा किया। भाजपाइयों पर लाठीचार्ज के विरोध में गुरुवार को बीजेपी विधायक ने सदन के बाहर विरोध प्रदर्शन किया और सदन के अंदर भी हंगामा किया। वायरल सर्दी खांसी बुखार की चपेट में आ रहे गुमला के लोग, अस्पताल में बेड फुल। गुमला जिला वायरल बीमारी सर्दी खांसी बुखार बदन दर्द की चपेट में है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग की माने तो एक महीना पहले गुमला में वायरल बीमारी फैली है। अभी और कुछ दिन इसका असर रहेगा। जब तक वायरल बीमारी थम नहीं जाती, लोगों को अपने स्वास्थ्य व खान पान पर ध्यान देने के लिए कहा गया है। साथ ही भीड़ भाड़ से दूर रहने के लिए सलाह दी गई है। बता दें, गुमला में जिस तेजी से वायरल बीमारी फैली है, हर घर में कोई न कोई व्यक्ति सर्दी खांसी बुखार बदन दर्द से परेशान है। खासकर जो लोग बीमार हैं उन्हें घर में रहने की सलाह दी गई है। सदन से रोते हुए निकले विधायक अमर बाउरी। बोकारो के चंदन कियारी से भाजपा विधायक और रघुवर दास में मंत्री रहे अमर बाउरी सदन से रोते हुए निकले। उन्होंने कहा कि झारखंड विधानसभा अध्यक्ष ने उन्हें बोलने का मौका नहीं दिया। उन्होंने कहा कि स्पीकर ने बोलने का मौका नहीं दिया, दलित होने के कारण उनके साथ ऐसा किया गया। इधर उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि आंसू मेरी कमजोरी नहीं बल्कि मेरे समर्पण का संकल्प है। एक विधायक होने के नाते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संरक्षण और बाबा साहेब अंबेडकर के संविधान के साथ दलितों की आवाज़ के लिए मैं सड़क से सदन तक की लड़ाई लड़ने को संकल्पित हूँ। 5 लड़कियों को दिल्ली ले जा रहे थे लोग, पुलिस ने किया गिरफ्तार। दूसरे प्रदेश में काम दिलाने के बहाने नाबालिग आदिवासी बच्चियों को बहला फुसलाकर दिल्ली ले जा रहे 2 लोगों को महुआडांड़ थाना पुलिस ने गिरफ्तार कर गुरुवार को जेल भेज दिया है। इस संबंध में जानकारी देते हुए एसडीपीओ राजेश कुजूर ने बताया कि ग्रामीणों ने बुधवार को थाना प्रभारी आशुतोष यादव को सूचना दी थी कि 5 नाबालिग आदिवासी लड़कियों को बाल श्रम कराने के लिए दिल्ली ले जाया जा रहा है।
कोल इंडिया के पास झारखंड सरकार का 1.5 लाख करोड़ बकाया, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि कोल इंडिया के पास राज्य सरकार का 1.5 लाख करोड़ रुपए का बकाया है। अभी तक कोल इंडिया से महज 300 करोड़ रुपए प्राप्त हुए हैं। भाजपा विधायक ढुलू महतो द्वारा धनबाद में रैयतों के मुआवजा भुगतान होने तक खनन पर रोक लगाने के प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री ने बात रखे। उन्होंने कहा कि भारत सरकार की कंपनियां झारखंड में काबिज होने से पहले हाथ पैर जोड़ती है, लेकिन काबिज होने के बाद बदल जाती है। आईआईटी धनबाद को इंजीनियरिंग संस्थानों में देश में 11वां स्थान। नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क ने देश के शिक्षण संस्थानों की रैंकिंग जारी की है। इसमें आईआईटी धनबाद को इंजीनियरिंग संस्थानों में देश में 11वां स्थान प्राप्त हुआ है। वहीं सभी संस्थानों की श्रेणी में इसे 26वां स्थान मिला है। बता दें, नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क की रिपोर्ट के अनुसार इंजीनियरिंग संस्थानों की श्रेणी में बीआईटी मेसरा को 46वां तथा एनआईटी जमशेदपुर को 86वां स्थान प्राप्त हुआ है। भाजपा प्रतिनिधिमंडल ने राज्यपाल के नाम सौंपा ज्ञापन। झारखंड भाजपा का एक प्रतिनिधिमंडल गुरुवार को राजभवन पहुंचा। प्रतिनिधिमंडल ने विधानसभा में नमाज कक्ष आवंटन के आदेश को रद्द करने व विरोध प्रदर्शन के दौरान नेताओं कार्यकर्ताओं पर बर्बर लाठीचार्ज की जांच की मांग को लेकर राज्यपाल के नाम ज्ञापन सौंपा। बता दें, प्रतिनिधिमंडल में भाजपा प्रदेश महामंत्री आदित्य साहू, प्रदेश उपाध्यक्ष डॉक्टर प्रदीप वर्मा, पूर्व विधायक गंगोत्री कुजूर, प्रदेश मंत्री सुबोध सिंह शामिल थे। राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स ने एम्स के साथ मिलकर देश का पहला ऐसा शोध किया है जिसका परचम अब अमेरिका में भी लहराया है। बता दें, रिम्स के डॉक्टरों ने अपने 7 वर्ष के लंबे शोध में लकवा बीमारी से पूर्वानुमान के बारे में पता लगा लिया है। इस शोध के बाद अब लकवा के होने से बचने के लिए इसकी दवा बनाई जा रही है, जो न सिर्फ झारखंड बल्कि पूरे देश के लिए एक बड़ी सफलता मानी जा रही है। झारखंड अनलॉक 7.0 पर जल्द होगा फैसला। झारखंड में अनलॉक 7 को लेकर अगले 2 से 3 दिन के भीतर निर्णय लिया जाएगा। झारखंड विधानसभा में विपक्ष के बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर खोलने के मुद्दे पर सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि 2 से 3 दिन के भीतर आपदा प्रबंधन की बैठक होगी। उन्होंने कहा कि हमें व्यवसायियों की चिंता है, हमारी भी मंदिर पर आस्था है, इस पर जल्द निर्णय लेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.